नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आपके इस चैनल पे। और आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपके पास dish tv का एचडी सेटअप बॉक्स है और एचडी सेटअप बॉक्स में आपको कैसे picture quality यदि लो आ रही है तो उसको picture quality बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा और कैसे आपको अपने dish tv का picture quality बढ़ा सकते हैं यदि picture quality कम आ रही है। तो मेरे पास मॉडल नंबर आपको मैं दिखा सकता हूँ, ये आप मॉडल नंबर देख सकते हैं एचडी कौन सा है और इसमें आपको picture quality नहीं आ रही है। यदि आपके पास बड़ी टीवी है फोर्टी इंच के ऊपर और इसमें picture quality नहीं आ रही तो उसको आपको कैसे सही करना है आज मैं आपको इसी वीडियो पे बताऊंगा। तो वीडियो पे बने रहें और देखते जाएं कि कैसे आप अपने टीवी का picture quality बढ़ा सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आप अपने रिमोट से मेनू का बटन प्रेस करेंगे और जैसे ही आप मेनू का बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चैनल्स हो गए, एक्टिव सर्विस हो गया, गाइड हो गया, माई रिकॉर्डिंग्स, माई dish tv और इसके बाद आपका हेल्प का ऑप्शन आता है। तो इसमें आपको माई dish tv में आ जाना है और माई dish tv में आने के बाद आप देख सकते हैं ये ऑप्शन आपको मिलेगा। तो टोटल इसमें देख सकते हैं रिमाइंडर हो गया, फेवरेट हो गया, चैनल सेटिंग्स हो गई और इसके बाद आपका ऑडियो वीडियो सेटिंग्स हो गया, लॉन्गेस्ट सेटिंग हो गई, टाइमर सेटिंग और इसके बाद टूल्स एच टी वी सीट हो गया। तो आपको इसमें आना है picture quality के लिए वीडियो और डिस्प्ले के ऑप्शन में। तो आपको डायरेक्ट पिक्चर एंड डिस्प्ले के ऑप्शन में आ जाना है और पिक्चर एंड डिस्प्ले के ऑप्शन में आएंगे तो सबसे पहले आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन फॉर्मेट का ऑप्शन आता है। जैसे ही आप इसमें ओके प्रेस करेंगे, आप जैसे ही ओके प्रेस करेंगे तो आपको इसमें देख सकते हैं एक आता है सोलह रेशियो नाइन का टीवी का और एक का आता है फोर पॉइंट थ्री का आता है। तो इसमें आपको सोलह पॉइंट नाइन रेशियो के टीवी में रखना है आपका और एडिट्स में आपको रखना है। ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं एक जूम का ऑप्शन मिलता है। यदि आपके पास टीवी बड़ी है और 43 इंच या 50 इंच के ऊपर है तो आप अपने टीवी को जूम में रखेंगे। यदि आपकी टीवी 32 इंच है तो उसको आपको नॉर्मल में रखना है। इसके बाद आपका यदि 32 इंच के ऊपर है तो आप इसमें रख सकते हैं, इसमें भी आपका आएगा। यदि आप उसमें रख देंगे तो आपका क्या है कि picture quality थोड़ी बड़ी दिखेगी और फोटो फटेगी और सही से नहीं दिखेगी। फिर इसके बाद आप बैक करेंगे। फिर इसके बाद आपका यहाँ पास आता है टाइम आउट बैनर का, जो आप चैनल चेंज करते हैं उसमें आपको कितने सेकंड में करना है। ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं टोटल कितने सेकंड तक आता है, 10 सेकंड तक आता है। तो 10 सेकंड तक आप उसको कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इसको 1 सेकंड रखूँगा। फिर इसके बाद आपका आता है एच डी पिक्चर फॉर्मेट। तो एच डी पिक्चर फॉर्मेट में आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप इसमें देख सकते हैं कि कौन कौन से ऑप्शन आते हैं। तो एच डी फॉर्मेट में आप देख सकते हैं 1080 पिक्सल, ये आपका जो 32 इंच के ऊपर आपको देखना है तो इसमें रखना है, 32 इंच में रखना है तो इसमें, और 32 से नीचे है तो आपको इसमें रखना है। इसमें समस्या ये होगी कि आप जैसे picture quality ज़्यादा बढ़ा देंगे और आपकी टीवी सपोर्ट नहीं करती है तो वो आपकी स्क्रीन ब्लैक दिखने लगेगी और ब्लैक दिखने के कारण से आप उसको सेटिंग नहीं बना सकते हैं। ये समस्या आपको वीडियोकॉन और dish tv में दोनों में आती है। तो ये बात तो खास ख्याल रखना है। यदि आपके पास टीवी 32 इंच से कम है तो आपको इसमें रखना है, 32 है तो इसमें रख देना है, और इसमें यदि आपकी टीवी सपोर्टेड है तो इसमें तभी आप इसको करना, नहीं तो आपकी पिक्चर स्क्रीन जो है तो ब्लैक में हो जाएगी। तो इसको मैं यहाँ से फॉर्मेट सेट कर देता हूँ। फिर इसके बाद आपका आता है सी बी बी एस। तो इसमें आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक पल का आता है, एक एन टी एस सी का आता है। तो आपको इसमें पल में रखना है, जिससे आपकी picture quality काफ़ी अच्छी दिखेगी, कलर नहीं चेंज होगा। आप दूसरे में कर देंगे पीछे में तो आपका कलर जो है तो थोड़ा कलर सही नहीं दिखेगा। और ये आपका जो है ओ एच डी, ये आपका पीछे का बैकग्राउंड का रहता है। बैकग्राउंड आपको कितना करना है, कितना दिखना चाहिए हमको बैकग्राउंड में, आपको वो ऑप्शन इसमें रहता है। तो इस तरह से आप अपने टीवी का picture quality की सेटिंग्स बना सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना ऐसे लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। तो तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं आपको अगले वीडियो पे।